हेलो दोस्तों नमस्कार मैं अनिल सांगवन सभी दोस्तों का स्वागत है अपने इस यूटूब चैनल दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे हम क्राउड वन का जो लिंक मी प्रोडेक्ट है उसको कैसे क्लेम करें जैसे कि आपने पहले बताया था कि कम्पनी ने इस यूर अनौसमेट किया था कि वो इंटरटेन्मेंट कम्मुनिकेशन और क्रिप्टो करांसे में आ रहे हैं तो क्रिप्टो करेंसी से रिलेडिड प्लानेट आई- familiar का अनौसमेंट उन्हें ने कर दिया हैं कम्मुनिकेशन से में उन्हें इंप्रूमेंट स्टाट किया है कम्मुनिकेशन का ही एक पार्ट मान सकते हैं लिंक मी पहले तो बता दे कि लिंक मी नेक वैक्या ओपन करते हैं और तीन लाइन पर उपर क्लिक करते हैं तीन लाइन पर क्लिक करने के बाद यहां पर सी स्टोर में जाते हैं सी स्टोर में जाने के बाद आपका सी स्टोर ओपन हो जाएगा थोड़ा नीचे डाउन करेंगे डाउन करने के बाद आपको यहां पर ओप्सन दिख पर आएगा आपको यहां पर click करना है claim now पर और जिसका पेक gold है उनमर्ट ही आएगा gold से नीचे पेक को claim करने का option नहीं आएगा तो आफ पर आप करना चाहते हैं तो अपने पैक को gold भी कर सकते हैं तो यहां पर जैसे यह आप claim के button पर click लिख करेंगे तो automatic site जो access होके और auto login हो जायेगा और आपका यहां पे link दिख जाएगा जैसे मेरा यहां पे link दिख गया है यह link में लेगा link है उसके साथ ही आपका यह दो link automatic जरनेट होके आएंगे तो crowd1 का जो आपका crowd1 का id का जो referral link है वो और एक mixer का दोनों automatic जरनेट होके आ जाएंगे उसके अलावा आप यहाँ पे अपने social site जो भी advertising advertising site है उनका किसी सभी का link आप यहाँ पे डालके और promotion कर सकते हैं इसका एक फादा यह है कि किसी अलग-अलग जगह नहीं जाके सभी आपकी जो social site है like जैसे facebook है telegram है twitter है youtube है सभी का link एक जगह डालके और एक link से को ही share कर सकते हैं आप यहाँ से जैसे की कैसे करना है मैंने यहाँ पे अपना देखिए ओल्रड़ी यहाँ पे दोनों का आया हुआ था crowd1 का और mixer का यहाँ पे मैंने अपना facebook एड किया है twitter एड किया है और यह crowd1 का जो plan का youtube वीडियो था वो एड किया है telegram का link एड किया है instagram का है और youtube का मेरा जो link है में उसका किया है यहाँ पे आप link भी कर सकते है add कैसे यहाँ पे देखिए add new link यहाँ पे हमें किसी अधर का link add करना है social site का कैसे करेंगे जैसे ही आप अपना यहाँ पे add link पे click करेंगे मालो मैंने अपना facebook का तो कर रखा है facebook page का करना है तो यहाँ पे हम title में डाल देंगे facebook page ठीक है facebook official page और यहाँ पे उसका URL link का URL page का link डाल देना है ठीक है तो link कैसे लेना रहता है दोस्तों जैसे ही आप अपना जैसे facebook का लेना है तो मैंने facebook का open कर लिया और मेरे profile पे click किया और आपका जो main आया है उसको यहाँ पे आप click करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे click करने के बाद आपको यहाँ पे आपका दिख जाएगा link उसको आप यहाँ से copy कर सकते हैं यह देखिए आपको सबसे नीचे यहाँ पे दिखेगा ठीक है अनिल.230 और यहाँ पे आप copy के button पे click करते यह copy हो जाएगा यह तो मैंने link को copy करके हमें यहाँ पे paste कर देना है ठीक है ऐसे ही आप अपना logo भी लगा सकते हैं यहाँ पे photo भी लगा सकते हैं और यह plus का button है यहाँ पे किसीज का है यह जो link डाल रहे है आप किसीज का है Twitter का है Telegram का है Instagram का है LinkedIn ID का है किसी का भी है जैसे Facebook का है तो मैं यह Facebook पे logo पे click कर दूँगा यहाँ पे यह Facebook का logo आ जाएगा यहाँ पे यहाँ पे कोई photo set करना है तो यहाँ पे option है photo set करने का यह link delete करना चारते हैं profile से link में के से तो यह option delete का है delete कर सकते हैं अब यह link डालके आपको यहाँ पे नीचे option होगा preview का ठीक है? photo set करने लेना है आपको crowd one का mixer का facebook का twitter का crowd one का प्लाइन टेलिग्राम का instagram का यूटूब का ठीक है और इसके बाद आपको यहाँ पे public पे click कर देना है public यहाँ पे click करते ही आपने जो नया link डाला है वो automatic add हो जाएगा ठीक है? अभी देखो add नहीं था ना और यहाँ पे public पे click करते ही वो भी इनमें सांबिल हो जाएगा facebook का जो official page का है ठीक है अब फादा क्या होगा दोस्तों इसका यहाँ पे बताता हूँ जैसे ही आप यहाँ पे share का option है और यह link है link में का यहाँ के share के button पे click करते ही यह link copy हो जाएगा और अपने friend को किसी को भी WhatsApp पे Facebook पे या send करेंगे तो एक link में link से आपके सभी account चले जाएगे आपके partner के या friend के पास for example देखते हैं हम मैंने यहाँ से share का button पे click किया और कहाँ पे करना है option आप यहाँ से share कहीं पे भी कर सकते हैं आप WhatsApp पे टेलीग्राम पे Facebook पे कहीं पे भी यह link share कर सकते हैं यह देखिए share के button पे click करते ही ऐसे आपका barcode आ जाएगा barcode scan करके भी या उपर जो link है इसको copy कर लेंगे यहाँ से और यह copy करने का निसान है जैसे ही इस पे click करते हैं यह copy हो जाएगा यहाँ पे copy का button है देखिए रहा यह copy का button है इसको आप copy करके और कहीं पे भी share कर सकते हैं यह देखिए दोस्तो मैंने copy किया और यह जो मेरा group है चैनल है े इस पर डाला मैंने अभी ही हपे मेंने share कर दिया अभी हाँ पे share करने के बाद क्या होगा जो भी लोग है वह यहлись पे क्लिक करेंगे जैसे link पे click किया और Chrome browser में open करेंगे करों में किसी भी browser में open करते हैं जैसे तो लिंक मी का जो मैंने format डाला था मेरा account है वो पूरा open हो जाएगा और यहां पर देख देखी पूरे option है जिस जिस पर click करेंगे वो site अपन हो जाएगी जैसे कोई twitter का account यह twitter है यहां पर इस button पर click करता है तो direct वो मेरे twitter account पे चला जाएगा ठीक है यह मेरा twitter account है तो दोस्तों अगर आपने follow नहीं किया है तो मेरो twitter account मेरा id यह है अनिल्स एड़ दरेट अनिल्स आंगवान 2300 फोलो कर लिजिए प्लेज और इसी तरह youtube है जैकि यहां पर presentation plan है उसका वीडियो है new update basic information का यह है और youtube का है जैसे ही youtube पे click करते हैं तो जो अपने youtube चैनल है direct उस पे चला जाएगा और वहाँ पे जाके अगर आपने follow नहीं किया है तो youtube को भी follow कर लिजिए crowd1 से related पूरी जानकारी पूरे वीडियो यहां पे है आपको मिल जाएंगे ठीक है तो follow जुरूर कर लिजिए यह चैनल है अपना alcoin के नाम से follow कर लिजिए इसको और instagram पे click करते हैं तो जो मेरा instagram का id है डारेक्ट उस पे open हो जाएगा यह मेरा instagram का है यहां पे फोलो कर लिजिए जो जो अकाउंट है फोलो कर लिजिए प्लीज रिक्वेस्ट है भाई सभी दोस्तों से और कोई आपके यहां पे join crowd1 यहां पे click करता है तो आपका जो crowd1 का registration लिंक है वो डारेक्ट उपन हो जाएगा यहां पे देखिए यूसर ने रजिस्टेशन फोर्म उपन हो जाएगा तो बहुत ही easy है दोस्तों बहुत benefit है इसके आपको एक आपको खाली एक लिंक से बहुत सारे जो अकाउंट है social site के लिंक डाल दें दूस्तों इससे क्या होता है आपको prefer करूंगा मेरी तरब से आप social site पे active रही है mostly WhatsApp, Facebook, Twitter और उससे आपको business कोई भी business कर रहे हैं आप online काफी उसमें सुधार मिलेगा आपको आप देखना तरक्की मिलेगी आपको क्योंकि लोग आज का lockdown की वजह से काफी active है social site पे तो जितने आप social site पे active रहेंगे उतना ही आपका business को ज्यादा गरो होगा तो इसलिए link में एक best way है social site पे active और लोगों तक पहुचाने का crowd one का ठीक है तो social site Facebook को मेरे मुझे भी follow कर लीजिए Facebook account जो है YouTube है Twitter है तो काफी active रहते हैं वहाँ पे तो आपको ज्यादा तो होगा new user मिलेंगे आपको और यहाँ पर setting में style पे जैसे click करते हैं तो आपका जो banner है उसका style क्या आना चाहिए कैसे style आप उसमें use करना चाहते हैं यहाँ यहाँ पर theme है आपने इसाप से अपना theme set कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे setting में जाके आप यहाँ पर crowd one link इसको enable भी कर सकते हैं automatic link हो जाए analyze यहाँ पर आपका growth भी मिलेगा किसने कितने site पर आपको कितनी बार click किया है यहाँ पर इसका CTR भी चलेगा और कितने percentage grow है इस पर लोगों ने click किया है यहाँ ठीक है दोस्तों और यहाँ पर आपका sort एक intro भी डाल सकते हैं like crowd one के related intro डाल के चोड़ सकते हैं यहाँ पर कि आपको कैसा project लगा और as a motivation intro आप यहाँ पर डाल के चोड़ सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से आप अपना जो link में है उसको claim कर सकते हैं और अपना profile भी set कर सकते हैं तो दोस्तों यह था कैसे join करते हैं कैसे claim करते हैं link में मिलते हैं next वीडियो म साथ तब तक के लिए धनेवाद दोस्तों कोई भी project हो कोई भी video हो हम अपने coding उसका review करते हैं project का और आपके साथ share करते हैं यह हमारी कोई official advice नहीं रहती है आप अपने हिसाब से study कर सकते हैं और अपने हिसाब से अपना portfolio set कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में next update के साथ तब तक के लिए धनेवाद